Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग social pharmacy का चैप्टर नंबर थर्ड का लेक्चर नंबर फाइव, जो कि इस चैप्टर का लास्ट लेक्चर है। एक्चुअली malnutrition बीच में एक टॉपिक था, वो साथ में कवर नहीं हो पाया क्योंकि थोड़ा सा अलग टॉपिक है ये, ठीक है ना, और इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। फिर कह रहा हूं मैं, तो इसको आओ देखते हैं। malnutrition, malnutrition कहीं ना कहीं बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं हम लोग, है ना, थोड़ा बहुत आइडिया होगा, है ना। माल का मतलब क्या होता है? कोई चीज माल, माल मतलब हो गया यहाँ पर कोई चीज जो सही नहीं रही, यानी कि न्यूट्रिशन सही नहीं है, ठीक है ना। तो हम लोग उसको क्या बोल देते हैं? malnutrition कह देते हैं। तो आप समझते हैं इसकी बेसिक डेफिनेशंस वगैरह और इसके अंदर हमें खास खास क्या क्या चीजें पढ़नी है। तो फिर बता दूं मैं, malnutrition मतलब जब हमारा न्यूट्रिशन बिगड़ जाए। अच्छा, ये तो न्यूट्रिशन हो गया, और माल मतलब कोई चीज जो गड़बड़ हो जाती है। अच्छा, गड़बड़ में क्या हो सकता है? डिक्रीज हो सकता है या इंक्रीज हो सकता है, यानी कि डेफिशिएंसी हो सकती है न्यूट्रिशन की, ठीक है, या यूं कह लो कि ज्यादा हो सकता है, ओवर हो सकता है, दोनों ही काउंट होंगे इसके अंदर। ऐसा नहीं कि डेफिशिएंसी ही काउंट होगी। malnutrition में डेफिशिएंसी और ओवर न्यूट्रिशन, ओवर न्यूट्रिशन भी हानिकारक होता है, हम सबको पता है। ओवर न्यूट्रिशन की वजह से या ज्यादा एनर्जी कैलोरी खाने से हम लोग मोटे हो जाते हैं, ओबेसिटी, जो कि एक अपने आप में बीमारी है। क्लियर है? तो आओ देखें क्या कह रहा है ये। malnutrition refers to deficiencies और एक्सेस, कमी, डेफिशिएंसी और एक्सेस, यानी कि या ज्यादा इन न्यूट्रिएंट्स इनटेक, जो हम न्यूट्रिएंट्स ले रहे हैं उसमें या तो कमी हो जाए या ज्यादा ले लें। Imbalance of essential nutrients, imbalance मतलब जो चीज बैलेंस नहीं रह गई, कम ज्यादा हो गई, जो हम लोग खास खास न्यूट्रिएंट्स ले रहे थे वो इंबैलेंस हो गया, उसको चाहो यूं कह लो या यूं कह लो इंपेयर्ड न्यूट्रिएंट यूटिलाइजेशन, न्यूट्रिएंट्स का जो हमारी बॉडी यूटिलाइज कर रही है वो इंपेयर्ड हो गया है, गड़बड़ हो गया है। तो इंपेयर्ड कह लो, डेफिशिएंसी एक्सेस कह लो, इंबैलेंस कह लो, सबका मतलब सेम है। तो जब तुम अपनी डेफिनेशन लिखोगे तो सिंपल लिख सकते हो, malnutrition refer to deficiency और एक्सेस इन न्यूट्रिएंट इनटेक, एक डेफिनेशन ये हो सकती है, खत्म। और कह सकते हो malnutrition refer to imbalance of essential nutrients, definition खत्म, है ना। बड़ा बेसिक बेसिक चीजें हैं, तो इसको बड़ा दिमाग लगा कर सकते हो अपना, सिंपल। जरूरी नहीं कि तीनों ही वर्ड लिखो, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। आगे आते हैं और क्या है इसकी definition. Malnutrition is the condition that develop when, malnutrition वो कंडीशन है जो कि डेवलप होती है, बनती है व्हेन, जब the body is deprived. Deprived मतलब किसी चीज से वंचित कर देना, किसी से कोई चीज छीन लेना, ठीक है ना, किसी से वंचित कर देना या कोई चीज कम कर देना या छीन लेना। तो बॉडी से क्या कम कर दिया गया है, बॉडी से क्या छीन लिया गया है? Deprived of vitamins, minerals and other nutrients, यानी कि हमारी बॉडी डिप्राइव्ड हो गई है, उसे छीन लिया गया है, उसमें कमी आ गई है इन सब चीजों की। It needs to maintain healthy tissues and organ function, और इनकी जरूरत किस लिए है? ताकि हमारे टिश्यूज क्या रहें, हेल्दी रहें और हमारे ऑर्गन फंक्शन प्रॉपर काम करते रहें। अब बड़ी बेसिक सी बातें हो गई ये।
ठीक है, आओ आगे देखते हैं। Types of nutrition, types of malnutrition, दो टाइप का है, मैंने बताया, अंडर न्यूट्रिशन कमी, ओवर न्यूट्रिशन ज्यादा। ठीक है, this type of malnutrition result from the not getting enough protein. जब हमको पर्याप्त मात्रा में ये न्यूट्रिशन कब हो जाता है malnutrition, जब हमको पर्याप्त मात्रा में, नॉट गेटिंग इनफ, इनफ मतलब पर्याप्त मात्रा में प्रोटीन, कैलोरीज और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स नहीं मिलते हैं तो अंडर न्यूट्रिशन कहलाता है। इसकी वजह से इट लीड्स टू, मतलब इसकी वजह से, इसकी वजह से हो जाता है लो वेट, वजन कम हो जाएगा, फॉर हाइट, जितनी हाइट पर जितना वजन होना चाहिए नहीं होगा, हाइट मान लो बढ़ गई तो वजन उतना नहीं होगा। ठीक है, इसको कहते हैं वास्टिंग। वास्टिंग मतलब हमारी मसल्स मास कम हो गया। हाइट फॉर एज लो, अब देखो यहीं से कहानी चल रही है, एक हो गया low weight for height, low height for age, जिस एज पर जितनी हाइट होनी चाहिए उतनी हाइट नहीं होगी, लो हाइट फॉर एज, इसे कहते हैं स्टंटिंग। ये वर्ड बार बार आएंगे, स्टंटिंग, वास्टिंग, नोट कर लो। स्टंटिंग मतलब किसी की हाइट कम रह गई उस एज के हिसाब से। लो वेट फॉर एज, जिस एज पे जितना वजन होना था उतना वजन नहीं हुआ, इसे कहते हैं हम लोग अंडर वेट। टर्म समझ में आ रहे हैं? Low weight for age, under weight, low weight for height, wasting, low height for age, stunting. Clear होगी बातें ना। ओवर न्यूट्रिशन, ओवर मतलब हमने कोई चीज ज्यादा ले ली है। ओवर कंजप्शन, कोई चीज ज्यादा खा रहे हैं ऑफ सर्टन न्यूट्रिएंट्स, कुछ खास न्यूट्रिएंट्स को, सच एज प्रोटीन, कैलोरीज और fat can also lead to malnutrition. अब ज्यादा खाने की वजह से भी malnutrition हो जाता है। क्लियर है बातें? दिस यूजुअली रिजल्ट इन, ये यूजुअली मतलब आमतौर पे इससे क्या होता है, ओवरवेट और ओबेसिटी। जनरली आमतौर पे, यूजुअली आमतौर पे क्या हो जाता है, ओवरवेट हो जाता है या ओबेसिटी हो जाएगी। क्लियर है? आगे आते हैं। People who are under nourished often have deficiencies in vitamin. जो अंडर नरिश्ड होती है उनके अंदर जनरली क्या होता है, विटामिन की कमी होती है, मिनरल्स की कमी होती है, specially iron, zinc, vitamin A and iodine. ये नोट कर लेंगे, इंपॉर्टेंट है। किन खास विटामिन की कमी हो जाती है अंडर न्यूट्रिशन में? आयरन, जिंक, विटामिन ए और आयोडीन की कमी हो जाती है। हाउएवर, हालांकि micronutrients deficiencies can also occur with over nutrition. Deficiencies over nutrition, over nutrition की वजह से भी हो जाती है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट करेंगे। क्या हम लोग जब कोई चीज ज्यादा खा रहे हैं तो क्या उसकी वजह से हो सकता है कि न्यूट्रिशन की कमी हो जाए? तो यस, ऐसा हो सकता है। एक चीज ज्यादा खा रहे हैं उसकी वजह से कोई दूसरा न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब नहीं हो पा रहा या बॉडी में नहीं आ पा रहा, ऐसा हो सकता है। It is possible to be overweight और obese from excessive calorie, uh, calorie consumption but not get enough vitamins and mineral at the same time. तो इसी का उदाहरण है यहाँ पर, ये संभावना है कि हम लोग ओवरवेट हो, ओबीज हो, मोटे हो बहुत ज्यादा, ठीक है ना, ज्यादा कैलोरी खा रहे हैं, फैट खा रहे हैं, बट उसी टाइम पे हो सकता है हम लोग कुछ खास विटामिन और मिनरल्स की हमारी बॉडी में कमी हो। क्या हो रहा है आजकल, हम लोग जंक फूड खा रहे हैं ना, जंक फूड का पढ़ा हम लोगों ने, ठीक है। जंक फूड क्या होता है? जो कि जिसके अंदर न्यूट्रिएंट्स नहीं होते हैं। तो जंक फूड खाने से एनर्जी तो मिल रही है, मोटापा बढ़ रहा है, लेकिन कुछ खास खास विटामिन और मिनरल्स हमारी बॉडी में नहीं आ पाते, तो उसकी कमी हो जाती है। That's because food that contribute to over nutrition such as fried and sugary, देखो वही आ गया, fried and sugary food tend to be high in calorie but and fat but low in other nutrient. तो यही वजह है कि हम लोग जो बाहर से खाना खाते हैं इसलिए मना किया जाता है, पेट भरेगा वजन बढ़ेगा, तो हम लोग कहेंगे अरे यार मोटापा चल रहा है, ज्यादा खा रहे हैं, ज्यादा नहीं खा रहे हो, उसके अंदर क्या मौजूद है, तला भुना चीनी शुगर मौजूद है और फैट मौजूद है, उसकी वजह से हमारा वजन बढ़ रहा है। लेकिन जो इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स हमारी बॉडी को प्रॉपर वर्क करने के लिए चाहिए वो नहीं थे, तो फिर कुछ समय बाद पता चलता है कि हमारी बॉडी में कोई दिक्कत आना स्टार्ट हो रही है, लिवर काम करना कम कर रहा है, किडनी में दिक्कत आ रही है, लंग्स में दिक्कत आ रही है, तो ये सारी प्रॉब्लम धीरे धीरे स्टार्ट हो जाती हैं। क्यों स्टार्ट हो गई? खा तो रहे थे लेकिन हमें न्यूट्रिएंट्स प्रॉपर नहीं मिल रहे थे जो विटामिन और मिनरल्स मिलने चाहिए थे। क्लियर है? क्या साइंस और सिम्टम्स होते हैं इसके? The signs and symptoms of malnutrition depend on the type. Sign और सिम्टम डिपेंड करता है कि malnutrition किस टाइप का है, अंडर है, ओवर है। Being able to recognize the effect of malnutrition can help people and healthcare provider identify and treat issues. ठीक है, जब वो सक्षम होते हैं कि रिकॉग्नाइज कर लें इफेक्ट ऑफ malnutrition, malnutrition किसकी वजह से हो गया है, क्या कंडीशन है, अगर वो आइडेंटिफाई कर लेते हैं उससे हेल्प हो जा, हो सकती है लोगों की और हेल्थ केयर प्रोवाइडर जो डॉक्टर्स वगैरह होते हैं कि ठीक है, उसे आइडेंटिफाई हो सकता है और ट्रीट कर सकते हैं इश्यूज रिलेटेड टू अंडर और ओवर न्यूट्रिशन। ठीक है, being able to recognise the effect of malnutrition, जब malnutrition के इफेक्ट हम लोग रिकॉग्नाइज कर लेते हैं, ये हेल्प करता है लोगों की और हेल्थ केयर प्रोवाइडर की identify and treat the issues, क्या दिक्कत है उसको ढूंढने में और उसको ठीक करने में हेल्प हो जाती है। क्लियर है? तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं था, साइंस एंड सिम्टम्स सबके अलग अलग रहते हैं। अंडर न्यूट्रिशन की कंडीशन देखते हैं हम लोग। Under nutrition typically result from not getting enough nutrient, हमको पर्याप्त मात्रा में न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा है in your diet. This can cause, क्या क्या हो सकता है, वजन कम हो जाएगा, weight loss, loss of fat and muscle mass, हमारी बॉडी का जो मसल्स वगैरह है वो कम हो जाएंगे, हॉलो चिक्स एंड संकन आई, है ना, हम लोग कहते हैं कि अरे उसके गाल गड्ढे में घुस गए हैं, आंखें गड्ढे में चली गई हैं, सुना होगा इस तरीके से। तो हॉलो चिक्स और संकन आई, कभी इसको ऐसे किसी को देख लो तो आपकी बार कहते ना भैया कुछ खाओ पियो, ठीक है। आ स्वेलन स्टमक, एक पेट जो होता है ये तो गड्ढे में चले जाता है, लेकिन पेट कई बार थोड़ा सा फूल जाता है, ऐसा लगता है केवल पेट पेट का हिस्सा फूल जाता है, swollen. Dry hair and skin, त्वचा सूखी सूखी रहेगी, बाल रुके रुके रहेंगे। डिलेड वाउंड हीलिंग, चोट लग जाएगी तो देर में ठीक होएगी। थकान बहुत ज्यादा होगी। डिफिकल्टी कंसंट्रेटिंग, कंसंट्रेट करने में दिक्कत आएगी। इरिटेबिलिटी, चिड़चिड़ापन रहेगा। डिप्रेशन एंड एंजाइटी, हर समय डिप्रेशन और चिंता में लगे रहोगे कि यार यार ये सब चिड़चिड़ाहट वगैरह। तो ये सारे तमाम लक्षण हैं अंडर न्यूट्रिशन के। People with under nutrition may have one और सेवरल ऑफ these symptoms, है ना, जो पीपल होते हैं अंडर न्यूट्रिशन में उनके पास कई सारे, इनमें से कोई एक आध या कई सारे सिम्टम हो सकते हैं। Some types of under nutrition have signature effect, कुछ सिग्नेचर इफेक्ट होते हैं। सिग्नेचर मतलब कि ये होगा ही होगा, बात समझ में आ रही है? अगर malnutrition हुआ है तो कुछ खास दिक्कत होगी ही होगी, बात समझ में आ रही है? ठीक है। तो सिग्नेचर इफेक्ट का मतलब होता है जैसे कि सिग्नेचर से किसी की पहचान होती है, उसी तरह कुछ सिग्नेचर इफेक्ट होते हैं। उसी तरह क्या होते हैं, कुछ सिग्नेचर इफेक्ट, यानी कि वो इफेक्ट पक्का दिखाई पड़ेगा। नाउ जहां पे दो चीजें हैं जो हमें पक्के से दिखाई पड़ती हैं खासकर बच्चों में, एक है क्वाशियोरकर और एक है मरास्मस, है ना। इसकी और डिटेलिंग आएगी, शायद आई थिंक सेकंड ईयर में है इसकी फुल डिटेलिंग और जबरदस्त तरीके से। तो क्वाशियोरकर क्या होता है? क्वाशियोरकर में सीवियर प्रोटीन डेफिशिएंसी, अगर प्रोटीन की डेफिशिएंसी हो गई है तो क्वाशियोरकर हो जाता है, बीमारी है, ठीक है, बच्चों में ज्यादातर पाई जाती है, पतले दुबले से हो जाते हैं, ठीक है। Causes fluid retention and protruding abdomen, इसमें क्या होगा, पेट फूल सा जाता है, पूरी बॉडी पतली सी हो जाएगी और अजीब सा हो जाता है ये, ठीक है ना। On the other hand condition marasmus, यानी कि मरास्मस में क्या है, प्रोटीन के साथ साथ एनर्जी और न्यूट्रिएंट्स की भी कमी है, which result from severe calorie deficiency leads to wasting and significant fat and muscles loss. इसमें पतला दुबला बच्चा हो जाता है एकदम, है ना, और इसमें प्रोटीन की कमी तो है ही है, साथ साथ में कैलोरी की भी कमी होती है। तो ये है तुम्हारे सिग्नेचर इफेक्ट। अगर malnutrition हुई है तो बच्चों में ये कंडीशन पक्का दिखाई पड़ती है, बच्चों के लिए है क्वाशियोरकर और मरास्मस। जो ऊपर वाली कंडीशन थी वो अपने क्या थे, बड़े लोगों के लिए थी। आगे आते हैं, under nutrition can also result in micronutrient deficiency. जो अंडर न्यूट्रिशन अगर हम कम खाएंगे चीजें, अगर न्यूट्रिशन प्रॉपर नहीं मिल रहा है तो कई बार कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी भी हो जाती है। Some of the most common deficiencies and their symptoms, जो चार थे बड़े कॉमन से हमने ऊपर डिस्कस किए थे, विटामिन ए, जिंक, आयरन और आयोडीन, इनके बारे में पक्का पता होना चाहिए। विटामिन ए की कमी से क्या क्या होगा, ड्राई आईज, नाइट ब्लाइंडनेस, है ना, increase risk of infection, body में इंफेक्शन के चांस बढ़ जाएंगे, नाइट ब्लाइंडनेस के चांस बढ़ जाएंगे और ड्राई आई हो जाएगी। जिंक की कमी होगी तो लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख खत्म, स्टंटेड ग्रोथ। अब देखो स्टंटेड मतलब बता चुका हूं मैं, पीछे में पढ़ा था स्टंटिंग, ठीक है ना। डिलेड हीलिंग ऑफ वाउंड, जख्म जल्दी नहीं भरेंगे, हेयर लॉस, बाल झड़ेंगे और डायरिया जैसा बना रहेगा। आयरन की कमी रहेगी तो इंपेयर्ड ब्रेन फंक्शन, दिमाग सही से काम नहीं करेगा। Issues with regulating body temperature, body का टेम्परेचर एक समान नहीं रहेगा, उसमें दिक्कत आना स्टार्ट हो जाएंगी। स्टमक प्रॉब्लम, पेट की दिक्कतें स्टार्ट हो जाएंगी। आयोडीन की कमी हो जाएगी तो इनलार्ज थायराइड ग्लैंड, ये सब हम लोग जानते हैं, ग्वाइटर हो जाता है आयोडीन की कमी से। Decrease production of thyroid hormone, growth and development issues. अब जब थायराइड हार्मोन जो कई सारे मेटाबॉलिज्म में हमारे फंक्शन करता है तो उसकी वजह से ग्रोथ और डेवलपमेंट में इश्यूज आना स्टार्ट हो जाते हैं। क्लियर है? तो ये चार का तुम्हें पक्के से पता होना चाहिए।
Since under nutrition lead to serious physical issues, under nutrition की वजह से कई सारे सीरियस फिजिकल इश्यूज हो जाते हैं and health problem, it can increase your risk of death. Yes, death के चांस भी बढ़ेंगे इससे, है ना, ठीक है। In fact it's estimated that, ये एक एस्टिमेटेड है कि stunting, wasting and zinc and vitamin A deficiency contribute up to 45% of all child death in 2011। ये एक एस्टिमेशन है, लगभग जितने बच्चों की डेथ हुई है उनमें से 45% मौतें 2011 में किसकी वजह से हुई हैं? इसी malnutrition की वजह से हुई है, स्टंटिंग है ना, वास्टिंग, जिंक और विटामिन ए की डेफिशिएंसी की कमी की वजह से हुई है। क्लियर है बातें? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये लाइन नहीं कि malnutrition को समझे हम लोग, और एज अ फार्मासिस्ट तुम लोगों को malnutrition के बारे में 101% पता होना चाहिए, 101%, ठीक है, एज अ फार्मासिस्ट। अब वो बात हो गई हमारी किसकी, अंडर न्यूट्रिशन की। अब ये पार्ट टू आ गया हमारे पास ओवर न्यूट्रिशन, ठीक है। यहां से क्या पार्ट स्टार्ट हो गया, ओवर। अब हमने चीजें ज्यादा ले ली हैं, कोई न्यूट्रिशन हमने ज्यादा खा लिया है, तो समझा जा रहा है उसको क्या है यहां पर। The main sign of, main sign of over nutrition, सबसे बड़ा लक्षण क्या है, ओवरवेट एंड ओबेसिटी, वजन बढ़ जाएगा, मोटापा आ जाएगा। But it can also leads to nutrient deficiency, but इसकी वजह से न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी भी होती है। ओवर न्यूट्रिशन हम लोग खा रहे हैं तो कोई एक चीज ज्यादा खा ली है, दूसरी चीज में कमी आ गई है। बात समझ में आ रही है? एक चीज ज्यादा खा ली, दूसरी चीज में कमी आ गई है। Research shows that people who are overweight, research बताती है जो लोग ओवरवेट हैं और ओबीज हैं are more likely to have inadequate intake and low blood levels of certain vitamin. Inadequate intake मतलब उनका खान पान प्रॉपर नहीं है और उनके ब्लड में विटामिन की कमी होती है, मिनरल्स की कमी होती है compare to those who are at normal weight. तो जब तुम्हारा अगर एग्जाम में लिखने का पॉइंट आता है तो प्रॉपर लाइन ऐसे लिख सकते हो या यूं लिख सकते हो, जो लोग ओवरवेट होते हैं उनकी ब्लड में विटामिन मिनरल कम पाए जाते हैं compare to normal people. One study in 285 adolescent, 285 लोगों पे की गई, found that blood level of vitamin A and E in obese people were 2 to 10% lower than those of normal weight participant. तो कहीं ना कहीं ये पाया गया रिसर्च में कि जिन लोगों को ओबेसिटी होती है उनके ब्लड में 2 से 10% विटामिन ए और ई की क्या होती है, कमी पाई जाती है। This is likely because overweight and obesity can result from an overconsumption of fast and processed food that are high in calorie and fat but low in other nutrients. ठीक है, ये क्वेश्चन हो गया, इसका आंसर हो गया। ऐसा क्यों है, क्यों 210% कम पाया गया? क्योंकि मोटापा जनरली किसको होगा भाई? देखो गांव देहात में अपने विलेजेस में आदमी क्या करता है, खाना खाता है, काम करता है, वहां पे जंक फूड नहीं है उतना, है ना, तो गांव में आपको मोटा आदमी भी जल्दी दिखाई नहीं पड़ेगा। तो अब जब जंक फूड वहां पर नहीं है तो वहां मोटापा भी नहीं है। शहरों में क्या है, कुर्सी वाले काम है, बैठा रहता है आदमी, और अगर मार्केटिंग का काम भी कर रहा है, फील्ड का काम भी कर रहा है, भूख लगी तो समोसा या और ये जंक फूड खा लिया।
तो जंक फूड क्या होता है? फास्ट एंड प्रोसेस फूड को जंक फूड कहते हैं। इसके अंदर कैलोरी, तेल वेल है, फैट है, ये तो बहुत ज्यादा है, तो वजन तो बढ़ता है, बट जो हमको न्यूट्रिएंट्स मिलने चाहिए जो कि हमको वेजिटेबल से मिलते हैं वो हमको नहीं मिल पाते हैं। ठीक है, A study in over 17,000 adults and children found that those who ate fast food and significantly lower intakes of vitamin A and C and higher calorie, fat and sodium consumption than those who obtained from this type of food. ठीक है, तो क्या रहा है, एक स्टडी हुई है 17,000 अडल्ट के ऊपर जिसमें पाया गया दोस्त जो लोग खाते हैं fast food had significantly lower intake of vitamin A and C, उनका जो विटामिन ए और सी का इंटेक क्या होता है, लोअर हो जाता है, हायर कैलोरी और फैट, कैलोरी फैट उनका ज्यादा होता है, and sodium consumption than those higher calorie fat and sodium, क्योंकि वो जो बाहर जो होती है नमक बहुत ज्यादा होता है। तुम लोग एक चीज करना, सोडियम कंजप्शन, सोडियम मतलब हम जो नमक खा रहे हैं, अब की बार कोई पैकेट खरीदना चिप्स का, चिप्स का खरीदना या फिर किसी का भी खरीदना, किसी भी कोई भी चीज बाहर चिप्स नमकीन आती है उसके अंदर बाहर देखना सोडियम का कंटेंट पढ़ना NaCl का, अब समझना फिर कितना ज्यादा होता है उसके अंदर। तो सोडियम अगर बहुत ज्यादा लेते हैं हम लोग तो उसकी बहुत ज्यादा दिक्कत है, पानी बॉडी में रिटेन करेगा, फिर अलग तरह की दिक्कतें स्टार्ट होती हैं। Then those obtain then those who abstained है बेटा, ये ए बी एस, एब्सटेन मतलब जिनको रोक दिया गया है from this type of food, जो लोग एब्सटेन है इस टाइप के फूड से उनके कंपैरिजन में और जो लोग ये खा रहे हैं उनके कंपैरिजन में, तो जो लोग खा रहे हैं उनके अंदर विटामिन ए सी की कमी पाई गई, लोअर है, और उनके अंदर कैलोरी फैट और सोडियम ज्यादा पाया गया। जो लोग ये सब जंक फूड नहीं खा रहे थे उनके अंदर उल्टा था, विटामिन ए सी ज्यादा पाया गया और कैलोरी फैट और सोडियम ये कम पाया गया। क्लियर है? तो नॉर्मल सी बात है, ये जस्ट रिसर्च की कुछ बातें हैं। असेसिंग malnutrition, कैसे malnutrition को एसेस करें, समझें कि हाँ malnutrition है। Symptoms of malnutrition are assessed by health care provider when they screen for the condition. अब तुम जाओगे जब किसी हेल्थ केयर प्रोवाइडर के पास, डॉक्टर के पास, तो वो तुम उसको अपनी कंडीशन बताओगे तो वो तुमको स्क्रीन करेगा, तुमसे समझेगा कि क्या क्या खाना पीना कैसा है तुम्हारा, क्या चीजें हैं। Tools that are used to identify malnutrition include weight loss and body mass index. तो सबसे पहले टूल क्या है, हम लोग वेट लॉस को चेक करते हैं और बॉडी मास इंडेक्स है ना, बॉडी मास इंडेक्स, बॉडी का मास और जो बॉडी मास इंडेक्स होता है, एक तरह का कह लो कि हमारे पास एक तरह का चार्ट है किस हाइट और किस आ, किस एज में कितना वेट और क्या होना चाहिए, वो सारा एक चार्ट टाइप का रहता है। Blood test for micronutrients status and physical exam, है ना, ब्लड टेस्ट करेंगे, फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे, तमाम चीजें हैं, इनसे हम लोग क्या करते हैं, एक्सेस एसेस करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं कि malnutrition है या नहीं है। क्लियर है? आगे आते हैं लॉन्ग टर्म इफेक्ट। अब जाहिर सी बात है लंबे समय तक किसी न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाएगी या ज्यादा न्यूट्रिएंट खाएंगे तो बहुत सारी दिक्कतें आएंगी। तो लॉन्ग टर्म इफेक्ट देख ले, ये लॉन्ग टर्म इफेक्ट हमारे पास क्या है, malnutrition can lead to development of disease and chronic health condition. Malnutrition की वजह से डिजीज, बीमारियां पैदा हो सकती हैं लंबे समय तक अगर हम लोग ध्यान नहीं देंगे, और क्रोनिक हेल्थ कंडीशन हो सकती है, कोई खतरनाक बीमारी भी लग सकती है जो लंबे समय तक हमने नहीं खाया है चीजों को या ज्यादा खा लिया चीजों को तो हो जाए। Long term effect of under nutrition include higher risk of obesity.
Heart disease and diabetes, यहाँ पे गड़बड़ हो गया है। लॉन्ग टर्म इफेक्ट ऑफ, यहाँ पे अंडर की जगह क्या होना चाहिए, ओवर न्यूट्रिशन। क्या होना चाहिए, अंडर की जगह क्या होना चाहिए, ओवर न्यूट्रिशन, ठीक है ना। Long term effect of over nutrition include higher risk of obesity, heart disease and diabetes, ठीक है। Researchers suspect that childhood under nutrition cause changes in the metabolism. Researchers संदेह करते हैं, मानते हैं कि बच्चों में अगर अंडर न्यूट्रिशन हो जाए तो इसकी वजह से उनके मेटाबॉलिज्म के ऊपर इफेक्ट पड़ता है। मेटाबॉलिज्म समझते हैं हमारी बॉडी में जो केमिकल रिएक्शंस हो रहे हैं, that may lead to higher likelihood of developing chronic disease later in life, जिसकी वजह से भविष्य में आगे चल के जो है लाइफ में क्रोनिक डिजीज हो सकती है। Over nutrition can also contribute to development of certain health issues. Over nutrition की वजह से भी कुछ हेल्थ इश्यूज हो जाते हैं। स्पेसिफिकली कौन से हो जाते हैं ओवर न्यूट्रिशन की वजह से, खास करके ओवरवेट और obese children have a higher chance of heart disease and type two diabetes, ठीक है ना, बात समझ में आ रही है। तो क्या हो गया यहां पर, obese children have a higher chance of heart disease, इनको हार्ट डिजीज और टाइप टू डायबिटीज हो सकती है जो लोग ओवर, ओवर न्यूट्रिशन लेते हैं। A study over three six nine triple zero children, यानी कि तीन लाख उनसठ उनहत्तर हजार बच्चों पर जब किया गया, found that those who were obese, जो लोग मोटे थे, were more than four times as likely to develop type two diabetes, उनके अंदर चार गुना ज्यादा पाया गया डायबिटीज हो, टाइप, डायबिटीज टाइप टू होने की क्षमता compare to their peers. Peers मतलब जो उसके साथी लोग थे, जो लोग ओबीस नहीं थे, who had a normal BMI, जिनका नॉर्मल बीएमआई था, और जिन लोग, जो लोग ओबीस थे तो ओबीस के अंदर चार गुना ज्यादा पाया गया कि उनका टाइप टू डायबिटीज होगी ही होगी, ठीक है। Since the long term effect of malnutrition can increase your risk of certain disease, तो लॉन्ग टर्म इफेक्ट पड़ते हैं। हम लोग सोचते हैं अरे चार साल से खा रहे हैं हमें कुछ नहीं हो रहा, तो हो सकता है पांचवें साल में जाके कुछ हो जाए। तो ये कभी ना सोचें कि हम चार साल से कर रहे हैं, पांच साल से खा रहे हैं, यही खा रहे हैं, हमें तो कुछ हो नहीं रहा, गलत है। लॉन्ग टर्म इफेक्ट होते हैं कई बार इसके, ठीक है ना। तो since the long term effect of malnutrition can increase your risk of certain disease, preventing and treating malnutrition may help reduce the prevalence of chronic health condition. तो इसीलिए हम इसे प्रिवेंट और ट्रीट करने से जो हेल्थ कंडीशन हो सकती है क्रोनिक, उसको हम लोग रोक सकते हैं। क्लियर है बातें, बात समझ में आ रही है। अब बात करते हैं common causes of malnutrition. Main main cause क्या है, किन किन कारणों से malnutrition होता है। तो malnutrition is a world wide problem, ऐसा नहीं किसी एक जगह की प्रॉब्लम है, ये पूरी दुनिया में समाई हुई है, ठीक है। दैट कैन रिजल्ट फ्रॉम, कहां कहां से पैदा होती है, environmental, economical and medical condition. कई सारी हो सकती है, एनवायरमेंट की वजह से हो सकता है, इकोनॉमिक कंडीशन, कंट्री की इकोनॉमी खराब है, गरीबी ज्यादा हो, ठीक है, या मेडिकल कंडीशन, मेडिकल फैसिलिटी ना मिल रही हो प्रॉपर, उसकी वजह से हो सकता है। The WHO estimates that over 460 million adult, WHO ने माना है 460 million adults and 150 million children are undernourished, while more than 2 billion adults and children are overweight और obese. लो भैया, आधी ज्यादा आबादी तो, आबादी तो ठीक ही नहीं है, खाना ही नहीं है प्रॉपर उनका, ठीक है ना। पूरी दुनिया में जो आबादी है, ठीक है, तो उसमें काफी सारी मात्रा है, ये बहुत बड़ी मात्रा है, ये तो अभी एक एस्टिमेट है, ना जाना और कितने लोग होंगे। तो कुछ लोग अंडर न्यूरिश ज्यादा है और ओवर न्यूरिश थोड़े से कम है। कॉमन कॉज, अच्छा अंडर न्यूरिश ज्यादा क्यों है? क्योंकि पॉवर्टी, गरीबी है और बहुत सी कंट्रीज ऐसी हैं जहां पे खाना पीना प्रॉपर नहीं है। Common cause of malnutrition include, malnutrition का कॉमन कॉज क्या क्या होते हैं? फूड इनसिक्योरिटी और lack of access to sufficient and affordable food. Obviously बात, अगर आपका फूड इनसिक्योरिटी है यानी कि खाना प्रॉपर नहीं मिल रहा है तीन वक्त का, आप सही से खा पी नहीं पा रहे हो, ठीक है, तो उस केस में malnutrition हो जाएगा। तो कह रहा है food insecurity in both developing and developed nations to malnutrition. जो फूड इनसिक्योरिटी है वो दोनों में पाई जाती है, डेवलपिंग और डेवलप कंट्री में, जिसकी वजह से malnutrition होता है। डाइजेस्टिव प्रॉब्लम, अच्छा कुछ लोगों को डाइजेस्टिव प्रॉब्लम होती है, and issues with nutrient absorption. कुछ लोगों का हेल्थ कंडीशन ऐसा होता है, डाइजेशन गड़बड़ रहता है उनका, डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं, तो डॉक्टर ने उबलाई हुआ खाने को कह रहा है भाई आलू ही खाओ, उबली हुई सब्जियां ही खाओ, या उबली हुई चीजें खाओ, तो सारी चीजें नहीं खा पा रहा इंसान, ठीक है। या कुछ खास न्यूट्रिएंट्स हैं वो बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं हो पा रहे हैं, खाते हो वो बॉडी में एज it is हमारा यूरिन से या फीसिस से बाहर आ जाता है। Condition that cause malabsorption, malabsorption यानी कि माल जो क्या गड़बड़ होगी किसमें, एब्जॉर्प्शन में, such as Crohn's disease, Crohn disease हो गया, सीलियक डिजीज, सीलियक डिजीज हो गई, and bacterial overgrowth in the intestine can cause malnutrition. अब ये वो तीन कंडीशन है जो हमारे डाइजेशन में और एब्जॉर्प्शन में दिक्कत देती है, तो याद रखेंगे क्रॉन्स डिजीज, सीलियक डिजीज और बैक्टीरियल ओवरग्रोथ, ठीक है ना। इनकी वजह से क्या हो सकता है, हमारा डाइजेशन गड़बड़ हो सकता है, और उस डाइजेशन गड़बड़ होने की वजह से हमको क्या होगा, malnutrition हो सकता है। एक्सेसिव अल्कोहल कंजप्शन, अगर अल्कोहल बहुत ज्यादा पी रहे हो तो heavy alcohol use can lead to inadequate intake of protein, calories and micronutrients. Alcohol बहुत ज्यादा लेने की वजह से तीन चीजें अफेक्ट होती हैं, प्रोटीन, कैलोरी और माइक्रोन्यूट्रिएंट। हमारी बॉडी में प्रॉपरली इनका जो अपटेक है, हमारी बॉडी जिनको एब्जॉर्ब करती है, उसमें दिक्कत आ जाती है। Mental health disorder, depression and other mental health condition, अगर आप डिप्रेशन में हो या कुछ और मेंटल कंडीशन है, can increase malnutrition risk, इसकी वजह से भी malnutrition होता है। देखो खाना पीना सही से नहीं होता है ना, डिप्रेशन होता है, इंसान खाना पीना सही से नहीं करता है। One, uh, one study found that the prevalence of malnutrition was 4% higher in people with depression compared to healthy individual. यानी कि जो लोग डिप्रेस्ड हैं उनके अंदर 4% ज्यादा malnutrition पाया गया compared to normal people. Inability to obtain and prepare food, कुछ लोग सक्षम नहीं है फूड को ऑब्टेन कर सकें और प्रिपेयर कर सकें। Studied have identified being frail, frail मतलब बहुत कमजोर होना, ठीक है, हैविंग पुअर मोबिलिटी, आप चल फिर नहीं पाते हैं, एंड लैकिंग मसल स्ट्रेंथ, है ना, आपकी मसल स्ट्रेंथ उतनी नहीं, यानी कि हम कह सकते हैं जब बूढ़ों वाली कंडीशन आ जाती है, मान लो कुछ लोग होते हैं ना भाई, बूढ़े माँ बाप हैं, नहीं उनकी कोई देख रेख करने वाला, बेचारे रहते हैं घर पे, एक ही वक्त खाना बना लिया, चल फिर नहीं पा रहे ज़्यादा, ठीक है। Risk factor for malnutrition, this issues impair food preparation skills. इसकी वजह से क्या होता है, आप फूड इतना अच्छा प्रिपेयर नहीं कर पा रहे हैं और उसकी वजह से दिक्कत आ रही है। तो वेरी इंपॉर्टेंट कॉज क्या है हमारे पास malnutrition के, तो ये कुछ खास खास कारण थे हमारे पास। नेक्स्ट है पॉपुलेशन एट रिस्क। कौन सी आबादी या कौन से लोग या किन लोगों में ये malnutrition होने की संभावना बहुत ज्यादा है। तो malnutrition affects people in all parts of the world but some population are at higher risk. कुछ पॉपुलेशन हायर रिस्क पर है, जैसे कि population data prone to malnutrition include, ठीक है ना, कौन कौन सी पॉपुलेशन है, people living in developing countries और areas with limited access to food. अब जो डेवलपिंग कंट्री है, है ना, प्रेजेंट टाइम पे हम लोग देख सकते हैं जितनी भी डेवलपिंग कंट्री है वहां पे गरीबी बहुत ज्यादा है, भुखमरी बहुत ज्यादा है, तो वहां पर malnutrition होने की दिक्कत ज्यादा है। तो वहीं पर ही कुछ ऐसे एरिया भी होंगे जहाँ पे खाना प्रॉपर नहीं पहुंचता है, ठीक है ना। बहुत सी कंट्री तुम लोगों ने देखी होंगी आज की डेट में डब्ल्यू एच ओ की हेल्प से जो अपनी जो संस्थाएं हैं, है ना, वो क्या करती है, हेल्प करती है। भुखमरी फैली हुई बहुत जगह पर, तो ऐसी जगह जहां पर जैसे एक तो डेवलपिंग कंट्री हो गई जहां पे खाना प्रॉपर नहीं है, वो जगह हो गई। तो under nutrition and micro nutrient deficiencies are specially common in sub Saharan African और साउदर्न एशिया। ये जो कुछ खास एरिया है सहारा अफ्रीका और साउदर्न एशिया, यहां पर थोड़ी सी क्या है, फूड की कमी है। Individual with increased nutrient need, especially children and pregnant और ब्रेस्ट फीडिंग वुमेन। अब जो बच्चे होते हैं, है ना, जो इन्फेंट है, जो बच्चे हैं जो ग्रोथ ले रहे हैं या जो प्रेग्नेंट लेडी है, उनमें कहीं ना कहीं न्यूट्रिएंट्स की डिमांड बढ़ जाती है, उनको ज्यादा न्यूट्रिएंट्स चाहिए और अगर उनको प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स ना मिले तो दिक्कत है। तो इन सम डेवलपिंग कंट्री, कुछ डेवलपिंग कंट्री में 24 से 31% of pregnant and breast feeding mothers are malnourished. तो ज्यादातर देखो यहां पर हम लोग क्या पा रहे हैं, ज्यादातर डेवलपिंग कंट्री में तो 24 से 31% प्रेग्नेंट लेडीज जो कि बच्चों को दूध पिला रही हैं वो मालन्यूरिश्ड हैं, क्योंकि उनको प्रॉपर खाना नहीं मिल रहा है। People that live in poverty, जो गरीबी में जी रहे हैं, poverty and have low income, जिनकी इनकम कम है। Low socio economic status is associated with malnutrition, तो जिनका सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस कम है, वीक है, वो लोग प्रॉपर खाना पीना अपना नहीं कर पाते हैं। ओल्डर अडल्ट, जो लोग बूढ़े हैं, particularly those who live alone, जो अकेले रहते हैं, एंड हैव डिसेबिलिटी, या उनको कुछ डिसेबिलिटी है, हाथ पैर काम नहीं करते या टूटे फूटे हैं। Researchers shows that up to 22% of older adults are malnourished and over 45% are at risk of malnutrition. 22% तो malnourished हैं और 45% रिस्क पर है। तो ठीक है, देख रहे हैं ना हम लोग किन किन कौन कौन से लोग को लोगों को malnutrition होने की संभावना बहुत ज्यादा है। People with issues that affect nutrients absorption, जिनको दिक्कत है न्यूट्रिएंट एब्जॉर्प्शन होने में, वो लोग भी रिस्क पर है। हमने यहाँ डिस्कस किया था कौन कौन से हैं। क्रॉन डिजीज जिनको होगी, ठीक है, अल्सरेटिव कोलाइटिस होगा, may up to four times more likely to have malnutrition than those without this condition. यानी कि जिन लोगों में क्रॉन्स डिजीज है या अल्सरेटिव कोलाइटिस है, ठीक है ना, जिनको न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब करने में दिक्कत है, तो उनको चार गुना या चार परसेंट, गुना नहीं कहेंगे, चार परसेंट ज्यादा संभावना है नॉर्मल पीपल के कंपेयर में कि malnutrition हो जाए उनको। क्लियर है? ठीक है। अब ये सारे कंडीशन होगी किन किन लोगों में होने की संभावना ज्यादा है। अब प्रिवेंशन एंड ट्रीटमेंट, कैसे इसे प्रिवेंट किया जाए, ट्रीट किया जाए, तो prevention and treating malnutrition involve addressing the underlying causes. क्या क्या है? Government agencies, independent organisation and schools can play a role in preventing malnutrition. Obviously बात है, हमारी सरकारों के क्या कहते हैं जो वो आते रहते हैं, अरे प्रोग्राम्स आते रहते हैं, वो कैसे हैं, इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन जो एनजीओ वगैरह हैं, स्कूल वगैरह में जैसे कि अपना देखते हैं हमें मिड डे मील वगैरह चलता है, तो ये सब लोग क्या कर सकते हैं, प्रिवेंट कर सकते हैं malnutrition में, अपना एक रोल प्ले कर सकते हैं। रिसर्च सजेस्ट करती है that some of the most effective way to prevent malnutrition include providing iron, zinc and iodine pills. Research बताती है कि सबसे अच्छा तरीका क्या है, इफेक्टिव तरीका कि जो हमारा डाइट है उसमें क्या करो, आयरन, जिंक और आयोडीन की पिल्स दो बच्चों को या जिनको अंडर न्यूरिश है। फूड सप्लीमेंट, फूड सप्लीमेंट पढ़ चुके हम लोग, फूड सप्लीमेंट दो एंड न्यूट्रिशन एजुकेशन दो to population at risk of under nutrition. और उन पॉपुलेशन जिनको होने की संभावना ज्यादा है उनको न्यूट्रिशन की एजुकेशन दोगी, क्या है न्यूट्रिशन की वैल्यू और क्या क्या दिक्कतें आगे जाके हो सकती हैं। In addition intervention that encourage, intervention मतलब एक तरह से दखलंदाजी हो गया कि आप उनको जाएं समझाएं, जो इनकरेज करे, बढ़ावा दे healthy food choices and physical activity का, ठीक है ना। हेल्दी फूड चॉइस, आपके पास पचास रुपए हैं तो बजाय इसके कोल्ड ड्रिंक पियो, आप उस पचास रुपए से एक अच्छा जूस पी लो जो कि सामने सामने बन के आ रहा है, है ना। तो ये चॉइस तुम्हारी है, healthy food choices. Physical activity, आप फिजिकल एक्टिविटी कम से कम पंद्रह से एक घंटे का, पंद्रह मिनट से लेकर के यानी या आधे घंटे से लेकर के एक घंटे का टाइम रोज एक फिक्स टाइम निकालें फिजिकल एक्टिविटी के लिए for children and adults at risk of over nutrition, जो ओवर न्यूट्रिशन पे है। तो एक्सरसाइज करने की जरूरत किसको है, जो ओवर न्यूट्रिशन पर है। May help prevent overweight and obesity, इससे आप ओवरवेट और ओबेसिटी से बच सकते हैं। You can also help prevent malnutrition by eating a diet with a variety of foods. जो डाइट हो आपकी वो वैरायटी ऑफ फूड से हो, सुबह कुछ और खाएं, दोपहर में कुछ और खाएं, शाम को कुछ और खाएं। That include enough carbohydrate, protein, fat, vitamin, minerals and water, जिसके अंदर ये सारी चीजें पर्याप्त मात्रा में मौजूद हो। Treating malnutrition on the other hand often involve more individualised approaches. यहां पर एक और भी चीज हमें समझनी है कि हर किसी इंडिविजुअलाइज्ड है ये malnutrition, हर किसी का अपना अलग अलग होता है, तो हम एक कॉमन बात नहीं बोल सकते हैं। तो कहीं ना कहीं हम कह रहे हैं on the other hand often involve, अक्सर होता है कि मोर इंडिविजुअलाइज्ड अप्रोच, हर इंसान का अपना अलग अलग रहेगा कि उसको कुछ और दिक्कत है, उसको कुछ और दिक्कत है, सबके ट्रीटमेंट भी थोड़े से अलग अलग होते हैं। If you suspect that you are you और someone you know is undernourished, talk to a doctor as soon as possible. अगर आपको लगता है कि तुम किसी को जानते हो जो अंडर न्यूरिश्ड है, तो जितना जल्दी हो सके डॉक्टर से बात करके उसका समाधान निकालें, बहुत जरूरी है, ठीक है। तो malnutrition के बारे में ये सारी बातें थी और ये अपना mind nurture ऐप के बारे में कुछ बातें हैं। तो malnutrition बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है। एज अ फार्मासिस्ट फिर बता रहा हूं मैं, malnutrition के बारे में सारी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, जिसमें दो जो बीमारियां हैं क्वाशियोरकर और मरास्मस, इसके बारे में और डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे। Chapter I think second year में है malnutrition के बारे में, क्वाशियोरकर मरास्मस के बारे में और डिटेल में बातें शायद सेकंड ईयर में आएंगी, ठीक है। तो काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक था malnutrition, इसको मैंने इसे सेपरेट किया था। ये टकराएगा तुमसे लाइफ में, हमेशा टकराएगा ये malnutrition, ठीक है ना। तो करना क्या है, पढ़ना है और रिवाइज करना है। बिना रिवीजन के चीजें भूलोगे और तुमको लगेगा कि हमको चीजें समझ में नहीं आ रही हैं या हम पढ़ते हैं तो भूल जाते हैं। रिवीजन पक्का करें, ठीक है ना। सारी चीजें मैं अवेलेबल करवा रहा हूं, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट। तुम्हारे पास वीडियो और नोट्स अवेलेबल है यूट्यूब पर। उसके अलावा अगर तुमको कुछ बेनिफिट चाहिए, ठीक है, तो वो सारे तुमको यहाँ ऐप में मिल जाते हैं। नोट्स लेक्चर के अलावा ये तमाम चीजें तुमको ऐप में मिल जाती हैं, ठीक है ना। ये मेरा फोन नंबर है, ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम है तो मुझे कॉल करें या डिस्कस करें अपनी प्रॉब्लम मेरे को, ठीक है। तो पढ़ाई करते रहें और रिवीजन पक्का करें। ओके, ऑल द बेस्ट।